फ्रिक्शन होती क्या है बेसिकली? तो it is a contact force that opposes relative motion. एक कॉन्टैक्ट फोर्स है जो कि रिलेटिव मोशन को अपोज करती है। रिलेटिव मोशन क्या होती है? The motion of one object due to another. यहाँ दो ऑब्जेक्ट को हम कंपेयर करते हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे रिलेटिव आ गई। तो between two bodies so that it opposes the motion of one body with respect to the other body, यानी कि दूसरी बॉडी जो है पहली वाली बॉडी की मोशन को अपोज करती है, तो वो कैसा फोर्स होगा? Frictional फोर्स होगा वहाँ पे। तो ये no friction exist till an external force is applied. तो अब देखिए कोई भी टेबल है या कोई भी सरफेस है, उस सरफेस के ऊपर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है ना, ये कोई भी सरफेस है मान लीजिए, और इसके ऊपर ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है ना, तो अब जब ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो इस दौरान इसके ऊपर कोई Frictional फोर्स लगेगा क्या? नहीं लगेगा, ठीक है ना। अभी आइडियल रखा हुआ है तो कोई Frictional फोर्स लगेगा? नहीं लगेगा। Frictional फोर्स कब लगेगा? जब इस ऑब्जेक्ट को हम स्लाइड करना शुरू करेंगे, जब इसको खिसकाएँगे, जब इसको हम खिसकाना शुरू करेंगे तब हमें उस Frictional फोर्स महसूस होगा हमें, ठीक है ना। तो no friction exist till an external force is applied. जब तक हम कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करते हैं तब तक कोई भी फ्रिक्शन एग्जिस्ट नहीं करेगी। जैसे मान लीजिए आप किसी सरफेस के ऊपर खड़े हो, ठीक है ना, तो उस वक्त कोई फ्रिक्शन फोर्स नहीं लग रहा है, लेकिन जब आप चलना शुरू करते हो, जब आप चलना शुरू करते हो तब आप क्या कर रहे हो? जब हम चलते हैं तो हम सरफेस को क्या है पीछे की तरफ ढकेलते हैं अपने पाँव से, और जितना हम पीछे की तरफ ढकेलते हैं उतना ही हम आगे की तरफ चलते हैं, यानी कि ग्राउंड के साथ जो फ्रिक्शन है उसको हम ओवरकम करते हैं तब हम आगे चल पाते हैं, ठीक है ना। तो कहने का मतलब कि जब मूवमेंट शुरू होती है उसी दौरान जो है फ्रिक्शन अपना रोल प्ले करती है। अदरवाइज आइडियल अगर कोई चीज़ पड़ी है तो वो सर, कैसे भी सरफेस पे पड़ी हो उस दौरान Frictional फोर्स नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो Frictional फोर्स कब लगेगा? When external force is applied. For example if an object is at rest, तो अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे कोई फोर्स उस पर एक्ट नहीं होगा, तो इसका मतलब उस पर फ्रिक्शन भी नहीं लगेगी, ठीक है ना। तो फ्रिक्शन यहाँ पे जीरो हो जाएगी। और फ्रिक्शन को मोस्टली हम स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। फ्रिक्शन को किससे डिनोट करते हैं? स्मॉल एफ से। और कैपिटल एफ से हम क्या डिनोट करते हैं? ये फोर्स होता है, ये नॉर्मल फोर्स होता है, ठीक है ना। जो अपन सिंपली जो फोर्स पढ़ रहे हैं उसको हम एफ से डिनोट करते हैं, कैपिटल एफ से। और जब हम फ्रिक्शनल, फ्रिक्शन की बात करते हैं तो वो होता है स्मॉल एफ। क्लियर है? अब देखिए ये ग्राफिकली देखिए Frictional फोर्स को समझाने की कोशिश की है।
आप कोई भी जैसे आप मान लीजिए कोई भी गेहूँ की बोरी मान लो आप, ठीक है ना, ग्राउंड के ऊपर कोई गेहूँ की बोरी पड़ी है और आपको उसको खिसकाना है, ठीक है ना, इस तरह की कोई सिचुएशन आप इमेजिन करो कि ये कैसी है, ये कोई गेहूँ की बोरी है और ये सरफेस के ऊपर पड़ी हुई है, ठीक है ना, और ये सरफेस कैसे है, एकदम रफ सरफेस है, ठीक है ना, रफ सरफेस है। अब ये आइडली जब रखी हुई है उस दौरान कोई फोर्स लगेगा तो उस दौरान कोई भी Frictional फोर्स नहीं लगेगा। तो when no force is applied friction is zero. तो जब कोई भी हम फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं, मतलब वहीं पड़ी है, इसका मतलब इसको खिसकाने में हमने कोई फोर्स अप्लाई नहीं किया, तो उस दौरान Frictional फोर्स भी क्या है, जीरो है। तो देखिए फोर्स और टाइम के बीच में ये, ये जो फोर्स है, ये, ये Frictional फोर्स क्या है यहाँ पे, जीरो है, ठीक है ना। When force applied frictional force also increases to its maximum value. अब जब इसको आप खिसकाना शुरू करते हो, ठीक है ना, तो अब मान लीजिए ये 100 किलो की बोरी है, कोई छोटा बच्चा इसको खिसकाने की कोशिश करे तो खिसका सकता है क्या? नहीं खिसका सकता। क्यों? क्योंकि वो इतना फोर्स लगा ही नहीं पाएगा कि इसको खिसका सके। अब कोई बड़ा आदमी जब फोर्स लगाता है तो वो उसको खिसका पाता है। क्यों? इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ ना कुछ एक मिनिमम अमाउंट का फोर्स इसको चाहिए इसको खिसकाने के लिए, ठीक है ना। अगर उससे कम अगर फोर्स लगाओगे तो ये नहीं खिसकेगा। आ रही है बात समझ में? तो वो जो मिनिमम अमाउंट जो फोर्स चाहिए इसको खिसकाने के लिए, वो क्या है एक्चुअल में? वो Frictional फोर्स है हमारा, ठीक है ना। तो जब आप उस Frictional फोर्स से ज़्यादा फोर्स लगाओगे तभी ये ऑब्जेक्ट जो है खिसकना शुरू होगा। तो यानी कि कहने का मतलब कि जैसे ही आपने इस पर फोर्स लगाना शुरू किया, Frictional फोर्स जो है वो भी अपना असर प्ले करेगा और वो भी बढ़ेगा, ठीक है ना। कब तक बढ़ेगा इसकी एक लिमिट है, उस लिमिट से जैसे ही आप ज़्यादा लगा दोगे, ठीक है ना, after which frictional force decreases slightly when object starts moving. तो जैसे ही ऑब्जेक्ट मूव करना शुरू हो जाएगा, इसका मतलब आप अब आपने जो फोर्स लगाया है वो ज़्यादा हो गया, किससे? Frictional फोर्स से, ठीक है ना। तो जैसे ही आप Frictional फोर्स से ज़्यादा फोर्स लगाओगे तो वो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, मूव करना शुरू कर देगा। तो देखिए जब आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो तो उस दौरान Frictional फोर्स भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है ना। और Frictional फोर्स भी दो टाइप का होता है, एक तो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है एफ एस और एक होता है kinetic friction F K. Kinetic means जब चीज़ मूव करने लगती है और स्टैटिक मीन्स जब रुका रहता है, कोई चीज़ रुकी है। तो ये वो Frictional फोर्स है जब आपका ऑब्जेक्ट रुका रहता है और ये वो Frictional फोर्स है जब आपका ऑब्जेक्ट मोशन में आ जाता है, ठीक है ना, उसमें काइनेटिक एनर्जी आ जाती है।
तो अब देखिए, जब आप नॉर्मली फोर्स बढ़ा रहे हो उसको खिसकाने के लिए, तो उस दौरान जो स्टैटिक फ्रिक्शन है वो भी बढ़ रहा है, और एक लिमिट ऐसी आ जाएगी उसके बाद जो है ऑब्जेक्ट आपका खिसकना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि वहाँ पे आपने क्या कर दिया कि Frictional फोर्स, जो स्टैटिक फ्रिक्शन है उससे ज़्यादा फोर्स आपने अप्लाई किया और ऑब्जेक्ट जो है आपका खिसकने लग गया। तो जब, जब ये ऑब्जेक्ट खिसकने लगता है, जब आप, जब आप किसी भी बोरी को खिसकाते हो तो शुरू में आपको जोर आता है देखो, और जैसी वो बोरी खिसकने लगती है उसके बाद आपको उतना जोर नहीं आता जितना आपको स्टार्टिंग में आया था, ठीक है ना। ये चीज़ आप घर पे करके देखना, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि एक गेहूँ की बोरी है, उसको आप फोर्स धीरे धीरे उसके ऊपर फोर्स लगाओ आप उसको खिसकाने के लिए, तो धीरे धीरे जब आप फोर्स बढ़ाओगे, ठीक है, तो ये हम फोर्स बढ़ा रहे हैं, तो उस दौरान क्या हो रहा है, Frictional फोर्स जो है स्टैटिक Frictional फोर्स वो बढ़ रहा है, ठीक है ना। और फिर एक पॉइंट ऐसा आएगा उसके बाद ये खिसकना शुरू हो जाएगा। तो जब खिसकना शुरू हो जाएगा उस दौरान आप महसूस करोगे कि अब आप उतना फोर्स नहीं लगा रहे हो जितना आपने स्टार्टिंग में लगाया था, ठीक है ना। यानी कि अब जो, अब जो Frictional फोर्स है वो कौन सा है, डायनेमिक फ्रिक्शनल आ गया, ठीक है ना। और डायनेमिक फ्रिक्शनल की वैल्यू देखिए थोड़ी सी नीचे है, ये, ये, ये पॉइंट देखिए यहाँ तक था मैक्सिमम फ्रिक्शन, और फिर उसके बाद ये नीचे आके फिर ये यहाँ से जा रहा है, ये वैल्यू इतनी कम हो गई, ठीक है ना। तो ये ग्राफ में देखो यही चीज़ समझाने की कोशिश की है। अब इसको मैं थोड़ा सा थ्योरेटिकली बताने की कोशिश करता हूँ। तो बेसिकली फ्रिक्शन कितने टाइप की होती है, दो टाइप की होती है, एक तो स्टैटिक फ्रिक्शन होती है और एक डायनेमिक फ्रिक्शन होती है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन कौन सी होती है, जब आपका ऑब्जेक्ट क्या है, रेस्ट पे है। तो ये कैसा फोर्स है, force that resist initiation of motion. मतलब ये स्टैटिक फ्रिक्शन तब तक लगेगी जब तक कि आपका ऑब्जेक्ट मोशन में नहीं आ जाता, ठीक है ना। तो force that exist initiation of motion of one body over another with which it is in contact opposes impending motion. तो ये क्या करता है, मोशन को अपोज करता है, ठीक है ना। तो motion that is not started but about to start. तो कब तक लगेगा ये स्टैटिक फ्रिक्शन कि जो ऑब्जेक्ट है वो आपका स्टार्ट नहीं हुआ है खिसकना, लेकिन अभी जस्ट खिसकने वाला होता है तब तक लगता है ये। इसको हम डिनोट करते हैं एफ एस से, स्टैटिक फ्रिक्शन है, ठीक है ना। ये रोके रखता है ये फ्रिक्शन। जैसे मान लीजिए किसी ऑब्जेक्ट को आपको खिसकाना है और इसको आपने कैलकुलेट कर लिया कि कम से कम इसको 10 न्यूटन फोर्स चाहिए इसको खिसकाने के लिए, तो यानी कि जीरो से जब आप फोर्स लगाना शुरू करोगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10 न्यूटन तक आपने धीरे धीरे फोर्स को बढ़ाया। तो 10 न्यूटन तक इसका मतलब क्या है कि वहाँ तक आपका स्टैटिक फ्रिक्शन है, ठीक है ना, क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका मोशन में आया नहीं अभी तक, तो 10 न्यूटन तक तो ऑब्जेक्ट आपका रुका ही हुआ है, तो उस दौरान जो Frictional फोर्स लग रहा है वो कैसा है, स्टैटिक फ्रिक्शन। और जैसे ही आप 10 न्यूटन से ज़्यादा लगा देते हो तो आपका ऑब्जेक्ट जो है वो स्लाइड करने लगता है। तो वहाँ पे जैसे ही वो स्लाइड करने लगेगा वहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन खत्म हो जाएगा और वहाँ पे क्या शुरू हो जाएगा, डायनेमिक फ्रिक्शन आ जाएगा, ठीक है ना। तो वो हम आगे पढ़ेंगे। तो स्टैटिक फ्रिक्शन देखिए, इनिशियली क्या है, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, यानी कि हमने जो फोर्स अप्लाई किया वो जीरो है, तो इसका मतलब स्टैटिक फोर्स भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और अब आप जब धीरे धीरे फोर्स बढ़ा रहे हो, when force is applied and increases gradually, अब धीरे धीरे आप फोर्स बढ़ा रहे हो किसी भी ऑब्जेक्ट को खिसकाने के लिए, तो जो अप्लाइड फोर्स है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो उसके साथ साथ स्टैटिक फ्रिक्शन भी क्या होगी, वो भी धीरे धीरे बढ़ेगी। तो F S will also increase up to its certain maximum limit. कब तक बढ़ेगी, जब तक आप एक मैक्सिमम लिमिट तक नहीं पहुँच जाते, ठीक है ना। जैसे मैंने आपको 10 न्यूटन का एग्जाम्पल लिया था, तो जब तक 10 न्यूटन फोर्स नहीं आएगा तब तक वो खिसकेगी नहीं, उसके बाद खिसकेगी। तो यहाँ पे 10 न्यूटन मैक्सिमम वैल्यू हो गई किसकी, स्टैटिक फ्रिक्शन की। तो वही चीज़ यहाँ बता रहा है, ठीक है। तो एक मैक्सिमम लिमिट तक वो पहुंचेगा। फिर जब आप फर्दर अपना फोर्स इंक्रीज करते हो, if force applied is further increased, यानी कि अप्लाइड फोर्स अब जो है बढ़ गया, किससे ज़्यादा हो गया, जो स्टैटिक फोर्स था मैक्सिमम उससे अगर जब हम ज़्यादा लगा देते हैं तो क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट विल स्टार्ट मूविंग। अब ऑब्जेक्ट जो है खिसकना शुरू हो जाएगा। क्लियर है? तो कहने का मतलब कि जब तक आपकी स्टैटिक फ्रिक्शन अप्लाइड फोर्स के बराबर रहेगी, ठीक है ना, तब तक आपका ऑब्जेक्ट जो है मूव नहीं करेगा, और जैसे उससे ज़्यादा हो जाएगी तो आपका ऑब्जेक्ट जो है मूव करने लग जाएगा। तो ये स्टैटिक फ्रिक्शन कब तक अप्लाई होगा, जब तक आपका ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रहा, मतलब when the object just about to start moving, ठीक है ना, जैसे वो स्टार्ट करेगा मूव करना वहाँ तक ये लगता है स्टैटिक फ्रिक्शन। तो इसमें एक वैल्यू हमारे सामने आती है लिमिटिंग वैल्यू, ठीक है ना। तो लिमिटिंग वैल्यू को स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होती है, तो static friction increases up to a certain limit, कुछ लिमिट तक बढ़ेगी जिसे हम कहते हैं मैक्सिमम वैल्यू, और इससे हम, अ, क्या बोलते हैं, लिमिटिंग वैल्यू बोलते हैं, मतलब मैक्सिमम उसकी लिमिट कितनी है तो उसको हम लिमिटिंग वैल्यू बोलते हैं। और उसकी वैल्यू कैसे निकलेगी, देखो limiting value of F S किस पे डिपेंड करती है, नॉर्मल रिएक्शन पे डिपेंड करती है, और कैसे डिपेंड करती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो F S max is directly proportional to N, और जब आप प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाओगे तो यहाँ पे यू एस आ जाएगा। यू एस क्या है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, जिसे हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है ना, म्यू एस, तो कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है ये। तो F S is independent of area of contact, तो ये एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कितना एरिया कवर कर रही है कॉन्टैक्ट में, तो उस, उस पर डिपेंड नहीं करती है, ठीक है ना। और जो म्यू एस आपका आया है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, ये सरफेस इन कॉन्टैक्ट, जितना सरफेस कॉन्टैक्ट में आता है उस पर डिपेंड करता है ये, ठीक है। तो ये हमारे सामने एक फॉर्मूला आ गया, ठीक है। तो ये आपके आगे काम आएगा ये फॉर्मूला।
ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है। फ्रिक्शन क्या होता है, तो law of static friction it states that static friction is always less और equal to the limiting value of F S, कि जो स्टैटिक फ्रिक्शन होगा उसकी वैल्यू हमेशा लिमिटिंग वैल्यू जो है एफ एस की उससे कम रहती है। और लिमिटिंग वैल्यू एफ एस की क्या है, mu naught, mu S N, ये है, ठीक है। तो इससे हमेशा कम रहेगी इसकी वैल्यू, क्योंकि जैसे ही इसके बराबर या इससे ज़्यादा हो जाएगी तब तो ऑब्जेक्ट आपका स्लाइड करने लग जाएगा, तो वहाँ पे स्लाइड करने लग जाएगा तो वहाँ तो स्टैटिक फ्रिक्शन खत्म ही हो गई, ठीक है ना। तो इस, इस तरीके से हम क्या बोलते हैं कि जो उससे हमेशा कम रहेगी। नेक्स्ट आता है आपका जब आपका ऑब्जेक्ट मोशन में आ जाए, मतलब मूव करने लग जाए, ठीक है ना। आपने इतना उस पर फोर्स लगा दिया कि अब जो है आपका ऑब्जेक्ट मूव करने लग गया, ठीक है ना। तो वहाँ पे क्या आ जाती है, काइनेटिक फ्रिक्शन आ जाती है, या फिर इसको हम डायनेमिक फ्रिक्शन भी बोलते हैं। तो ये क्या है basically, uh, something which is moving, जब मूव करती है तो उसको हम काइनेटिक बोलते हैं, ठीक है ना, या डायनेमिक बोल दो। तो force that resist motion of one body over another with which it is in contact. तो यहाँ पे भी देखिए फ्रिक्शन तो आएगी, ठीक है ना, फ्रिक्शन तो कंटिन्यू रहेगी, लेकिन अब जो फ्रिक्शन आ रही है वो कैसी फ्रिक्शन है, काइनेटिक फ्रिक्शन है। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका मूव कर रहा है अब। तो it comes into play when object starts moving. और इसको हम डिनोट किससे करते हैं, एफ और बेस में के, इससे हम इसको डिनोट करते हैं एफ के। और ये भी क्या है, इंडिपेंडेंट होती है एरिया ऑफ द कॉन्टैक्ट, और it is also independent of the velocity of the body and it varies with normal reaction. तो ये भी नॉर्मल रिएक्शन के हिसाब से वेरी करती है। कैसे वेरी करती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है ये भी। तो F K is directly proportional to normal reaction N, और जब प्रोपोर्शनलिटी हटाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट म्यू के, ठीक है ना। तो इसे हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन बोलते हैं इसको। और म्यू एस को क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला ये आ जाता है आपके सामने, तो ये भी क्या है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है ना। अब देखिए अगर हम रिलेशन की बात करें तो relation between coefficient of static friction and coefficient of kinetic friction, तो दोनों में रिलेशन क्या होता है कि the coefficient of kinetic friction is always less than the coefficient of static friction, ठीक है ना। तो काइनेटिक फ्रिक्शन की जो कोफिशिएंट है वो हमेशा क्या होता है, कम होता है। और अब देखिए हमें, अ, कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन किसके बराबर होता है, F K upon N, F K upon N. और इसी तरीके से कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन किसके बराबर होता है, एफ एस अपॉन एन, ठीक है ना। मतलब इस फॉर्मूले से आ गई वैल्यू, एफ के की वैल्यू और एफ एस की वैल्यू ये है, तो अपन यहाँ पे यू म्यू के और म्यू एस के हिसाब से इसको रख दो, तो एफ के अपॉन एन हो जाएगा और ये एफ एस अपॉन एन हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब एन से एन कट गया, तो हम क्या देखते हैं यहाँ पे कि जो स्टैटिक फ्रिक्शन होती है वो उसकी वैल्यू कम होती है as compare to kinetic friction.
सॉरी, स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू ज़्यादा होती है as compare to kinetic friction. तो इसका मतलब क्या है कि it tries to oppose the motion of a body which is at rest. तो जब तक ऑब्जेक्ट रेस्ट पे रहेगा तब तक ये एक्ट होती है। और ये कब लगेगी? It tries to oppose the motion of a body when the body is already moving, ठीक है ना। तो और ये कब लगेगी? जब बॉडी मूव करना शुरू हो जाती है, तो उस दौरान जो फ्रिक्शन लगती है उसे हम बोलते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। और जब बॉडी जब तक मूव नहीं हो रही है तब तक कौन सी लगेगी? स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है ना। और ये तब है जब हम एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं। जब हम एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे तो ऑब्जेक्ट अपनी जगह पे ही रहेगा, तो वहाँ पे Frictional फोर्स क्या होता है? जीरो होता है, ठीक है ना। तो वहाँ पे दोनों ही जीरो होते हैं, स्टैटिक फ्रिक्शन भी जीरो होगा और काइनेटिक फ्रिक्शन भी जीरो होगा। और जब भी आप किसी चीज़ को स्लाइड करने की कोशिश करते हो तो सबसे पहले कौन सा आएगा? स्टैटिक फ्रिक्शन आएगा। और जैसे ही वो ऑब्जेक्ट स्लाइड होना शुरू हो जाता है तो फिर क्या आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा, ठीक है ना। और ये मैंने आपको पीछे जो ग्राफ बनाया था उसमें भी ये चीज़ बताई थी कि वैल्यू कैसे चेंज होती है। तो देखिए जो पीछे हमने ग्राफ स्टडी किया था फोर्स और टाइम के बीच में, तो उसमें हमने क्या किया था कि जब स्टार्टिंग में आपका, जब आप फोर्स अप्लाई करते हो तो उस दौरान आपकी जो है स्टैटिक फ्रिक्शन भी आपकी साथ के साथ बढ़ती है। तो ये आपकी क्या है? स्टैटिक फ्रिक्शन होती है, एफ एस, ठीक है ना। ये तो आपकी स्टैटिक फ्रिक्शन हो गई। और फिर जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट स्लाइड होना शुरू हो जाता है तो फिर आपकी ये डायनेमिक फ्रिक्शन आती है, और डायनेमिक फ्रिक्शन जो होती है वो कांस्टेंट चलती है। तो देखिए इसकी वैल्यू इतना, इतना फैक्टर इसकी वैल्यू जो है कम हो जाती है यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये आपकी क्या है? ये डायनेमिक फ्रिक्शन है, एफ की है ये, ठीक है, ये एफ की है। तो इस तरीके से। अच्छा, स्टैटिक फ्रिक्शन हो गया, डायनेमिक फ्रिक्शन हो गया, फिर एक फ्रिक्शन और हमारे सामने आती है जिसे हम बोलते हैं रोलिंग फ्रिक्शन। रोलिंग मीन्स जब कोई चीज़ रोल करते हुए आती है सरफेस के ऊपर से, घूमते हुए आती है। जैसे हम किसी बॉल को जब हम किक करते हैं तो बॉल क्या करती है? सरफेस के ऊपर लुढ़कते हुए चलती है, तो वो भी कुछ दूर तक लुढ़कती है फिर रुक जाती है। इसका मतलब वहां पे भी फ्रिक्शन लग रही है, लेकिन वो फ्रिक्शन कैसी है? रोलिंग फ्रिक्शन है। तो जाहिर सी बात है रोलिंग फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी? कम ही होगी। तो रोलिंग फ्रिक्शन क्या है? Applicable for bodies whose point of contact keeps changing. तो यहाँ पे रोलिंग फ्रिक्शन कहाँ लगती है? जहाँ पे ऐसा ऑब्जेक्ट जो स-, दो सरफेसेस कांटेक्ट में तो है, लेकिन जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट वो बार-बार चेंज होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये सरफेस है अपना, ये अपना सरफेस है और इसके ऊपर ये हमने कोई राउंड शेप में रोलिंग बॉडी हमने रख दी। तो जब इसको रोल करते हैं तो ये भी कांटेक्ट में आता है, लेकिन हर बार इसका ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट होता है, सिंगल पॉइंट होता है। और ये जैसे जैसे घूमेगा तो ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट भी क्या है, चेंज होता रहेगा। अब मान लीजिए ये पॉइंट यहाँ पे ए था इसका, ठीक है ना, ये पॉइंट इसका ए था यहाँ पे, इस पॉइंट पे। तो जब ये घूमेगा तो घूम के ये मान लीजिए यहाँ पे आ गया, तो उस केस में ये ए पॉइंट यहाँ आ जाएगा, ठीक है, घूम के। तो इसका मतलब क्या है कि जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है ये भी कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, चेंज होता रहता है इसके अंदर, ठीक है ना।
तो it is applicable for bodies whose point of contact keeps changing. अब मैंने कहा था कि रोलिंग फ्रिक्शन की वैल्यू सबसे कम होती है, क्यों होती है? एक तो देखिए आप सरफेस के ऊपर इस तरह के किसी बॉक्स को आप स्लाइड करो, उसमें ज़्यादा जोर आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन ज़्यादा है। और अगर आप इसी के नीचे, इस बॉक्स के नीचे, अगर आप इसके नीचे व्हील लगा दो, ठीक है ना, इसके नीचे दो हम राउंड राउंड व्हील लगा देते हैं, अब इसको खिसकाना आसान हो जाएगा, ठीक है ना, अब इसको खिसकाना आसान हो जाएगा। अब फ्रिक्शन तो अब भी हो रही है, लेकिन अब क्या हो गई, इसके कंपेरेटिवली कम हो गई, अब इसको खिसकाना आसान है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी फ्रिक्शन आई, रोलिंग फ्रिक्शन आई। तो कहने का मतलब कि जो रोलिंग फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू सबसे कम होती है, और उससे ज़्यादा किसकी वैल्यू होगी, काइनेटिक फ्रिक्शन की, और उससे ज़्यादा किसकी वैल्यू होगी, स्टैटिक फ्रिक्शन की। तो ये रिलेशन भी आपके काम का है, ठीक है। अब देखिए हम फ्रिक्शन कहाँ कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। तो फ्रिक्शन हेल्प्स इन वॉकिंग, अगर फ्रिक्शन नहीं होगी तो हम चल नहीं पाएंगे, ठीक है ना। अगर मान लीजिए ग्राउंड आपका बहुत ज़्यादा स्लिपरी है, मतलब वहाँ फ्रिक्शन है ही नहीं, तो उस पर चलना आसान होगा क्या? नहीं, बहुत मुश्किल होगा उस पर चलना। तो फ्रिक्शन जो है हमारे चलने फिरने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, ठीक है ना, विदाउट विच वी स्लिप और फॉल। तो फ्रिक्शन के फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। फ्रिक्शन ए, इसमें देखिए कई बार क्वेश्चन आता है कि ए बून भी है और एक और बेन भी है। बेन मतलब नुकसान करती है, बून मतलब फ़ायदे करती है। तो फ़ायदे क्या करेगी, बून क्या है, फ़ायदे क्या करेगी, हमें चलने में आसानी होती है, और मूवमेंट ऑफ ऑटोमोबाइल्स, जो ऑटोमोबाइल्स जो ऑटो पार्ट्स होते हैं तो वहाँ पे मूवमेंट ज़रूरी होती है, ठीक है, तो वहाँ हमें चाहिए। और इसके नुकसान क्या है, तो नुकसान क्या है, एक good amount of useful energy is wasted as heat, क्योंकि देखिए जहाँ पे भी Frictional Force होगी वहाँ पे हीट प्रोड्यूस होगी, यानी कि एक अच्छी खासी एक अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है हमारी लॉस हो जाती है in in terms of heat, ठीक है ना, हीट के फॉर्म में लॉस हो जाती है। देखिए कोई भी मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं, कोई मोटर है कंटिन्यूसली घूम रही है, उस, उसके पार्ट्स कंटिन्यूसली घूम रहे हैं, तो जब दो पार्ट्स आपस में कॉन्टैक्ट में हैं और घूम रहे हैं तो मोशन में है इसका मतलब, तो वहाँ पे क्या होगी, Frictional Force क्रिएट होगी, और Frictional Force के वजह से वहाँ पे हीट प्रोड्यूस होती है। तो आपने देखा होगा जो मशीनें वगैरह, कारखाने वगैरह जहाँ मशीनें चलती रहती हैं कंटिन्यूसली, तो मशीनें गर्म भी हो जाती हैं, ठीक है ना। तो कितनी एनर्जी लॉस होती है, ठीक है ना, in form of heat energy, तो ये सबसे बड़ा इसका लॉस है। और साथ के साथ मोशन प्रोड्यूस होती है, ठीक है, नो सॉरी नॉइज प्रोड्यूस होगी, ठीक है ना। अगर मान लीजिए कोई फ़ैन है, फ़ैन के अंदर अगर जो मूविंग पार्ट्स हैं अगर वो घिसने लग जाएं आपस में, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगी, नॉइज़ प्रोड्यूस करने लगेगा। तो यानी कि नॉइज़ प्रोड्यूस हो रही है, इसका मतलब उनके अंदर फ्रिक्शन और ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है? तो नॉइज़ प्रोड्यूस होती है तो ये भी एक तरीके की मतलब पोल्यूशन ही है। तो हीट हीट एनर्जी में लॉस हो जाएगा या फिर नॉइज़ के फॉर्म में जो है आपकी एनर्जी लॉस हो जाएगी। Engine of automobile consume more fuel और अगर पार्ट्स अगर उसके लुब्रिकेटेड नहीं है, ठीक है ना तो उस केस में जो है अगर मोशन मशीन अगर बहुत जल्दी जल्दी गर्म हो रही है तो इसका मतलब क्या है, वो फ्यूल कंजम्पशन भी उसकी बढ़ जाएगी वहाँ पे, यानी कि उसकी एफिशिएंसी गिर जाएगी, ठीक है ना तो ये सारे नुकसान होते हैं। तो देखिए अब क्या तरीके हैं कि हम ये फ्रिक्शन कम करें। तो यूज़ ऑफ लुब्रिकेशन मतलब ग्रीस वगैरह जो हम लगाते हैं मूविंग पार्ट्स के अंदर, जहाँ पे भी देखिए दो पार्ट आपस में जब मूव करते हैं तो वहाँ पे हम ऑयलिंग करते हैं, ग्रीसिंग करते हैं उसकी। तो जब हम ग्रीसिंग कर देते हैं तो अब पार्ट्स जो है वो स्मूथली जो है मूव करने लगता है, ठीक है ना। आपने बैरिंग देखा होगा पंखे वंखे के अंदर जो बैरिंग लगे रहते हैं या साइकिल के टायर के साथ जो बैरिंग लगे रहते हैं, तो उससे क्या होता है कि वो वो चीज़ों को घूमने में आसानी होती है। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, जब भी वो आवाज़ करते हैं वहाँ फ्रिक्शन बढ़ जाती है तो आपको चलाने में भी जोर आएगा साइकिल को, ठीक है। तो हम क्या करते हैं वहाँ पे ग्रीसिंग कर देते हैं, उसको लुब्रिकेंट कर देते हैं। तो जब लुब्रिकेंट करते हैं तो अब जो पार्ट्स हैं वो ईजिली मूव कर पाते हैं, ठीक है। तो फ्रिक्शन को कम करने के लिए एक तो सबसे बढ़िया तरीका है कि उसको लुब्रिकेंट करो। तो लुब्रिकेशन हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, इसको ऑयलिंग कर दो या ग्रीसिंग कर दो, ग्रीसिंग भी इसी चीज़ में आएगा लुब्रिकेशन में, ठीक है ना। और हम बॉल बेरिंग्स भी ले सकते हैं, जहाँ पार्ट्स बहुत ज़्यादा मूव करते हैं तो वहाँ बेरिंग यूज़ कर सकते हैं, बॉल बेरिंग जिसमें कांच की गो, इसमें गोलियाँ होती हैं लोहे की, ठीक है, राउंड राउंड बॉल्स ही होती हैं, तो बॉल बेरिंग बोलते हैं उसको। Design modification front part of vehicle aerodynamic, तो देखिए डिज़ाइन भी आप कर सकते हैं, जैसे गाड़ियाँ वगैरह देखिए, या फिर वो जो सुपर फास्ट ट्रेन होती है, ठीक है ना, उनका इंजन का आप देखिए आगे से जो होती है वो बिल्कुल उनकी नोक होती है, ठीक है ना, आगे का एरिया जो होता है उसका बहुत ज़्यादा पतला होता है, क्यों? ताकि वो एयर को ईजिली काट सके, ठीक है ना। तो जो सुपर फास्ट जो ट्रेन होती है उनका आगे का हिस्सा जो होता है वो बिल्कुल इस तरीके से होता है, एकदम इस तरीके से होता है, ठीक है ना। तो अब ये देखिए, अब जब एयर, क्योंकि जितनी स्पीड से वो ट्रेन चलेगी उतनी ज़्यादा एयर को काटना पड़ेगा, तो अब जो है एयर ईजिली जो है, ईजिली को, एयर को ईजिली पेनिट्रेट कर जाएगी ये, और एयर जो है आराम से इसके सरफेस के ऊपर से होते हुए और इसको चली जाएगी, ठीक है ना। और अगर मान लीजिए इस, इसकी शेप ऐसी होती है एकदम रेक्टेंगुलर टाइप में, तो अब एयर फ्रिक्शन ज़्यादा क्रिएट होती है यहाँ पे, ठीक है। तो फ्रिक्शन कम करने के लिए हम देखिए एरोडायनेमिक बना देते हैं चीज़ों को। ऐसे देखिए एरोप्लेन में देखा होगा, एरोप्लेन में भी आगे से जो चोंच होती है उसकी, ताकि एयर को जो है ईजिली काट सके। तो ये डिज़ाइन मॉडिफिकेशंस होती हैं, जो फ्रंट पार्ट होता है व्हीकल का, एरोप्लेन का, उसको हम किस तरीके से डिज़ाइन करें ताकि फ्रिक्शन कम हो जाए। तो यहाँ फ्रिक्शन कौन क्रिएट कर रहा है? एयर, एयर जो फ्रिक्शन क्रिएट करती है।
ठीक है, और हम पॉलिशिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए कई बार देखा होगा इनकी बॉडी जो होती है बहुत ज़्यादा स्मूथ होती है, पॉलिश्ड होती है, ताकि जब एयर इसके कॉन्टेक्ट में आए तो उस पॉलिश की वजह से वो स्मूथली जो है इसको पास ऑन कर जाती है, ठीक है ना। तो इस सरफेस के साथ इतना कॉन्टैक्ट नहीं बना पाती वो, तो उससे भी फ्रिक्शन कम होती है, तो ठीक है ना। तो ये हमेशा पॉलिश्ड सरफेस होता है इनका। तो ये चीज़ें हैं। तो इन तरीके से हम क्या कर सकते हैं, फ्रिक्शन जो है कम कर सकते हैं। क्लियर है?